हम बात करने जा रहे हैं आजम गड़ की एक और व्याइपी सीट जहां से समाजवादी पार्टी के उमीदवार धर्मेंद्र यादव जो की यादव फैमिली से आते हैं उनकी साख़दाओं पर हैं ये सीट से धर्मेंद्र यादव आगे दिखाई दे रहे हैं हाला कि पिछली मर्दबा ये चुनाव हारे थे लेकिन इस बार इनकी जीत दिखाई दे रही है आगे चल रहे हैं सीट से देकि आजमगर से निरहुआ टककर दे रहे हैं धर्मेंद्र यादव को उप्चुनाव में दर्मेंद्र यादव ने सीट भारते जनता पार्टी के जोडी में डाली थी ये लेकिन एक बार फिर यहां पर जो पाईट है वो दर्मेंद्र यादव और निरुआ के बीच में नसर आ रही है और एक्सिट पूल ये बता रहा है कि आजमगर में फिलाल धर्मेंद्र यादव का पलड़ा भारी है यानि कि धर्मेंदर यादव अनुमान ये कहता है कि धर्मेंदर यादव आजम गड़की सीट को जीट सकते हैं निरवा को एक बार फिर हार का सामना करना पड़ सकता है गुट्टू जमाली एक फैक्टर थे उप चुनाव में जिसे अकलेश यादव ने ठीक चुनाव से पहले अपने साथ मिला लिया था और उसका जो रिफ्लेक्शन है वो जरूर कही ना कही नजर आ रहा है अगली फीट की बात कर लेते हैं अगली फीट साहरनपूर इमरान मफूद जहां से कॉंगर्स के उमीदवार अपने तीके बयानों के लिए विवादत बयानों के लिए इमरान मफूद जाने जाते हैं यह एक फीट एफी जहाँ पर इमरान मफूद आगे तो दिखाए दे रहे हैं लेकिन टकर यहाँ पर बड़ी बराबरी की है बड़ी close fight दिखाए दे रही है लेकिए साहरनपूर की बात कर रहे हैं, हम साहरनपूर में क्लोस फाइट जो है वो नसर आ रही है इमरान मसूद का दबदबा साहरनपूर में है, एक अच्छा खासा वर्ग है जो इमरान मसूद के कहने पर फैसले लेता है और उसका आसर exit pole के इस नतीजे में हमें नसर आ रहा है दो सीट की हमने भावेश बात की आजमगड और सहारनपूर पहले आजमगड में बताइए जब मैं आजमगड गई तो काफी चर्चा निरववा के काम की भी हो रही थी देड़ साल में जो काम निरववा ने किया उसकी चर्चा हो रही थी धरमेंद्र यादव एपसेंट रहते हैं अकलेश यादव जीत का प्रमान पत्र लेने नहीं आते हैं ये तक लोग चर्चा कर रहे थे फिर भी सपा यहां आगे है देखें सपा के वहां आगे रहने के में रीजिन वहां अस्थान ये का रहा है जो वोट बैंक वहां पर है सपा का वो बहुत उनके लिए परिसानी पाइदा नहीं करता है जो बाइपोल में दो साल पहले जो हुआ था वो यह हुआ था कि मुस्लिम बोट लगबट डिवाइड हो गया था गुड़ू जमाली बहुत बड़ा हिस्सा उसका लेके चले गए थे अभी यहां यह देखा जा रहा था कि यादव मुस्लिम और कुछ और जो छोटे अच्छा में रहते हैं एक और उनकी पैचाना कि पिछले 5 सालों ने 4-5 पार्टिया चेंज किया पहले से कॉंग्रेस में थे सपा में चले गए फिर बसपा में चले फिर कॉंग्रेस में आके पुनरमुज को बबर उनकी बहुत अच्छी चबी है नहीं वहां पे लेकिन वैसे बीजे पी वहां पर निकाल सकती वो होता हुआ नहीं देख रहे जिसके वहां पर बीजे पी अभी भी फैट में है ऐसा बैपने पीछे दिखाया है क्यों क्या कारण है देखिए इकराहसन जिस फैमिली से आती है उस फैमिली का या उनके आसपास की लोगों का बहुत रोल था जब दंगा हुआ था 2012-2013 में यूपी में हुआ था और तो इसके वज़े से उनकी जो चभी है उनको जो हिंदू मैजुरिटी जो है वहां पर उनको वोट मिलना बहु लिए थी तो बहुत कोई वज़ा है नहीं कि वहां पर हिंदू लोग उनको जाके वोट करे या जो उस दंगा से बहुत प्रभावी था उस दंगा के वज़े से बीजेपी के साथ जूरे था आपने देखा होगा जो 2014 में जो बीजेपी ने वेस्टरन यूपी में जो अपन बता रहे हैं उन सीटों की बात कर लेते हैं जो गड़ कही जाती रही है समाजवादी पार्टी की जहां किसी एक नाम के आगे पीछे चुनाव पूरा डिसाइड हो जाता है बात रामपूर की कर रहे हैं जहां मौलाना, मोहिबुला, नदवी समाजवादी पार्टी से चु चुनाव में बीजेपी ने अपने जोली में डाली थी लेकिन एक बार फिर इस चुनाव में बीजेपी को सफलता मिलती हुई नजर नहीं आ रही है, ऐसी सीट मुरादाबाद की मुरादाबाद जहां पर तो बहुत वक्त तक इस बात को लेकर संशे बना रहा कि कैंडिडेट कौन होगा, समाजवादी पार्टी कैंडिडेट नहीं दे पाए, एस्टी हसन, एस्टी हसन के बाद से रुची वीरा, लेकिन यहां का जो एक्जिट पोल है, वो क्या बता रह रही है, इसका मतलब तो यह हुआ कि जनता कंफ्यूस नहीं थी, उन्होंने तैय कर रखा था कि देना तो वोट समाजवादी पार्टी को है, अब वो एस्टी हसन हो या रुची वीरा हो, अभी इसके पीछे का आकलन क्या है, वो भावेश बताएंगे, लेकिन उससे पहले को और सीट की बात कर ले, संभल, देखे संभल की बात कर लेते हैं, संभल से जयाओर रह्मान बर्क समाजवादी पार्टी के उमीदवार हैं, देखे यहां से समाजवादी पार्टी के उमीदवार का निधन हुआ था, फिर उनके पोते को उमीदवार बनाया गया था, और ये सीट भी समाजवादी पार्टी के खाते में जाती हुई नसर आ रही है, यहाँ पर भी समाजवादी पार्टी की साइकल चल रही है, भावेशी तो वही सीट हैं, जहां 2019 में भारते जनता पार्टी को जटका लगा था वेस्टन उपी में, और एक बार फिर वही होता हुआ बिलकुल आप सही कह रहे हैं, जो सपा, बसपा और जो आरेलडी का पिछली बार एलाइंस था, उन्होंने उस अपने सोसल ग्रूप के जो एक साथ जोड़ने के वैसे जीन सीटों पर प्रभाव डाला गया था, उसमें रामपूर, उसके बाद मुरादाबाजी सब सीटे थ उसमें, उसके बाद जब बसपा छोड़ के गी, तो बसपा के बहुत बड़ा हिस्सा अभी सपा के पास है, वही वोट और चुकी वहाँ पे इंजीन सीटों के हमनों डिसकसन करें, उसमें मुस्लिम मैजुरिटी बहुत जादा है, लगभग 50% के आसपास है, तो बीजेपी उस सीट को तभी जीत सकते हैं, जब वहाँ पे मुस्लिम वोटों में डिवाइड हो, जो कि नहीं दीक रहा है, इन ब्लॉक मुस्लिम वोट जो इंडिया इलाइन्स को गया है, जहां तक मुरादाबाद की बात है, मुरादाबाद में अभी भी थोड़ा सचान सके बीजेप उस सीटे जीत लिए, क्योंकि उनके कैंडिडेट, जिस तर उन्होंने कैंडिडेट को बदला दो तीन बार, बिल्कुर, तो स्टी हसन के वजए से साइध कुछ मुस्लिम वोट वहां पे डिवियर जरूर हुए है, तो एक संभावना है कि वो मुरादाबाद सीट बीजेप के सीट आपने अफजाल अंसारी को आगे दिखाया है, क्या पारसनात राय कोई टकर नहीं दे पाए? मनोसिना जब 2019 में चुनाब लगे थे, उसी टाइम हम लोगों ने प्रिडिक्ट किया था, मनोसिना खुद भी चुनाब हार सकते हैं वहां पे, पारसनात राय नई कैंडिडेट को जरूर लेका है, लेकिन उनकी जो जनता में को इनको बहुत पहले से कोई जानता नहीं था, संग्ठन के आदमी हैं, चुनाब लड़ना जानते हैं, चुनाब जीता सकते हैं संग्ठन के, लेकिन उनकी ऐसी चबी है निकि वो किसी ऐसे को टक्कर दे सके, अब बाहुवली टैप के लोगों को जिनका अपना एक आधार होता है, खासकर जिस कम्निटी से आते हैं तो, गाजिपूर के बाद देखिए, अभी वेस्टन यूपी के सीटों की हम बात कर रहे हैं, और उस सीट की बात करते हैं, जहांसे ठाकूर नाराज हैं, ऐसा एक नरेटिव चलाने की कोशिश की गई, वो सीट है मुजफण अगर की, जहां संजीव बाल्यान के लिए अपनी ही सीट की बात करें, इस वक्त हम नॉइडा में खड़े हैं, बगली में गाजियाबाद है, यहां से बीजपी के नेता अतुल गर्ग और गाजियाबाद ऐसी जहां से वीके सिंग को बिठाया गया, नया चेहरा दिया गया, और यह भी वो चेहरा है जिसे लेकर लोगों के अं पर बीजपी कैसे क्यों नहीं जीत सकती है, कोई बहुत बढ़ी वज़ा है, पिछला मैंडेट भी बहुत बढ़ा था, बिल्कुल, गाजियाबाद में जनरल वीके सिंग थे, वो भी बहुत अच्छा काम करें, सबसे बड़ी मार्जिन से पिछली बाद चुनाब जीते वे सिला दिक्षित को सीएम प्रोजेट किया गया था, कॉंगरेस की तरफ से सुरुवाती दौर में, तो कहा गया था, कि ब्रामन वोट बीजेपी से टूट के कॉंगरेस के साथ जोज जाएंगे, यह सा नर्रेटिव बहुत जादा ग्राउंड पर वर्क नहीं करती है, जनरल कुस दवंग टाइप के लोगा जिनका अपना पॉलिटिकल इंकलाइनेशन होता है किसी पर्टिकुलर ग्रूप के साथ, वो लोग जरूर चिलाते हैं कि जो भी मुद्दा हुआ था, राजपूर से जो सुरू हुआ था, उसका चुना में बहुत जादा प्रभाब कहीं नह राजपूर गाया, राजपूर गाज़बाद की बात कर लेते हैं यानि कि नौइडा की बात कर लेते हैं, यहां महेश शर्मा को एक पर फिर से टिकिट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, इसको लेकर काफी अटकले लगाए गई थी, लेकिन बीज़पी ने महेश सेफ सीट कही जाती है, वही सेफ सीट बनी हुई नसर भी आ रही है, अगली सीट सबसे हाई प्रोफाइल सीट, उतरप्रदीश की कुछ सीटों की अगर बात करें तो उनमें से एक है अमेठी, जहां से केंद्रे मंतरी स्मृती रानी ने चुनाव लड़ा, वबरदफ्त बिलकुल अमेठी की बाद राय बरेली की भी बात कर लेते हैं, यहां से राहूल गांधी को मैदान में उतारा गया, खुद सुनिया गांधी ने कहा राय बरेली को मैं अपना बेटा सौप रही हूँ, और राय बरेली एक बार फिर से कॉंग्विस के साथ इंटेक्ट नजर रही है, यानि की राय बरेली की सीट राहूल गांधी जीत रहे हैं हमारे एक्सिट पोल के मुताबिक, ऐसा ही अनुमान लगाया भी जा रहा था, अमेठी मिनाराजगी की बाते भाविश सामने आई, लेकिन फिर भी की राय बरेली को बेटा फौपा और बेटे को राय बरे जब देखे, जब आप किसी ऐसे सीटों पे चुनाब लगते जहां पे आपके सोसल एक्वेशन आपके फेवर में ना हो या वहां पे कोई बहुत बहुत बढ़े चानिड़े बहुत मनतलब किसी का सेफ सीट रहा हूँ उस पर जब चुनाब लगते तो आपको कांडिडेट इस सेलेक्सन बहुत पहले करना चाहिए तो अच्छा कैंडिडेट देना चाहिए था आप दिनेस ताप सिंग को टीकट यदि देना ही था तो दो तीन महीने पहले दे देते जैसे यूपी में आपने मार्च के महीने में अनौन्स कर दिया था वहां पर देखे जो उस सीट क देखे जान कुछ की वाक ओवर टाइट्स ते दिया अब माना जा सकता है वह कि वाक ओवर देना के यह या कुछ कुछ सोच के उन्होंने किया होगा क्या पता आगे का कुछ और प्लान हो उनका मुझे नहीं पता एक सीट और मैंपुरी जहां से समाजवादी पार्टी की उमीदवार अखिलेश यादव के धर्म पत्नी डिमपल यादव ने चुनाव लड़ा मैंपुरी सीट डिमपल यादव जीत सकती है यह समाजवादी पार्टी का गड़ है इसमें कोई दोर आए नहीं और अगर यादव फैमिली की बात करें तो चुनिंदा यादव जिन्हें टिकेट दिया गया वो परिबार की थे आजम गड़ हो गया इधर आप देख लें मै सुबूत पाठक ने यहीं से हराय था डिमपल यादव को अखलीश यादव यहां से मैदान में उत्रे और उसका आसर होता हुआ नसर आ रहा है कन्वाद से अखलीश यादव जीत का पर्चम लहरा सकते हैं ऐसा एक्जिट पोल बताता हुआ नसर आ रहा है सुबूत पाठक कि जो इमेज है वो कहीं न कहीं अब आप कह सकते हैं अखलीश यादव के सामने जरूर कमजोर पड़ रहे हैं हमारे साथ केंद्रे मंत्री इस वक्त जुड़ गए हैं हरदीप पुरी जी उनका रुखम कर लेते हैं हरदीप जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका इंडिया ट बता रहे हैं exit poll exact results में उनका बदलाव होगा और जो हमारा 2014 और 2019 का हमारा अनुभव है कि जो exit poll बताते हैं जो finally EVM के नतीजे आते हैं उसमें तो हमारा performance उससे जएदा अच्छा ही होता है और मुझे पूरी उमीद है और जो हमने विकास का काम किया है इसको लेके हमारा जो भ 45 के आसपास होगा और NDA's allies को मिला के हम 400 के करीब होंगे 400 पार भी कर सकते हैं और जो बाकी दल है जो हमें अपनी support देते हैं उसको मिला के हम 400 से बहुत अच्छे आगे होंगे लेकिन अभी भी मलिक अरजुन खड़के हों राहूल गांधी हों वो यह कह रहे हैं कि हम तो दो कि अरजुन खड़के जी के पोल में और बाकी opinion पोल में फरक से इतना है बाकी opinion पोल जो है वो लोगों से बाचीट करके 95,000 लोगों से feedback लेके जियो टेक करके cross check करके करते हैं मलिक अरजुन खड़के जी का जो पोल है वो 4-6 लोग इंडी alliance के बोले उस meeting में और उस meeting में उन उन्होंने तैग कर लिया कि फिगर ये इतने पर आएगा तो इसलिए उसका कोई साइंटिफिक बेसिज नहीं है हाँ उनकी अपनी जो एक्सपेक्टेशन है और मैं समझता है अपने मन को बहलाने के लिए ये कर रहे हैं इसलिए उन्हें ने 295 का पोल फिगर निकाला है मुझे जहां तक समझ है इन चीज़ों की मुझे लगता उनको खुद भी पता है कि दे आर गों तो फेड इंटू अबलिवियन उसका मतलब यह है इसके बाद उनकी कोई रेलिवन्स रहेगी नहीं आम आद्मी पार्टी तो कॉलाप्स कर गिये दिल्ली में भी और पंजाब में भी कॉंग्रस पार्टी उठनी पारी टी-मसी के आप वेस्बिंग ओल के रिजल्ट देखिए वहां पे भी हमें 26-28 सीट आ रहे हैं बिहार जहां पे मुझे थोड़ा सी चिंता होती थी वहां पी भी हमारी शोइंग बहुत अच्छी है उडिशा देखिए महाराश्ट्रा देखिए तो इसलिए भारतिया जनता पार्टी जा रही है 350-55 के आसपास अपने आंकडे में और NDA के साथ मिलके 400 के करीब होगी अब देखिए भविश्यवाडियों का दौर चली रहा है अब राहुल गांदी का ये तीसरा चुनाव है अर्दीब जी जो नरेंद्र मोदी के सामने वो लड़ रहे थे उनको प्रोजेक्ट किया जा रहा था यात्राएं उन्होंने निकाली लेकिन अभी भी नाकामी उनके हाथ लगेगी ऐसा अनुमान तो लगाया जा रहा है उनके बारे में अब आप क्या कहेंगे क्या करना चाहिए उनको मैं क्या कहूं उनके बारे युवा नेता है पचपल साल उनकी आयू है शुकर है वो सरकारी अधिकारी नहीं है पर उसके लिए भी सफल होने के लिए हिंत्यान पास करना पड़ता है पर अगर वो सरकारी अधिकारी होते तो रिटार्मेंट के करीब पहुंच गए होते multiple उनकी launches हो चुकी है ये वारी launch तो regrettably ये भी failure है पर आने वाले अभी तो समय है आप 2029 का 2034 का जो सिनारियो होगा उसमें उसके लिए तैयारी करनी शुरू करें पर उस तैयारी के लिए उनको इंडिया में रहना चाहिए थोड़ा समय ये स्पेन और थाइलेंड जाके भारत ये राजनीती वहां से चलाना थोड़ा मुश्किल होता है हरदीप ची आप relevance के बात कर रहे थे अर्विन केश्रिवाल और आम आदमी पार्टी का relevance यहां से आपको क्या दिखाए दे रहा है अर्विन केश्रिवाल का relevance तो काफी समय पहले खतम हो गया था यह इस पार्टी की जो जनेसिस है इनकी पैदास जो है अंटी करॉप्शन स्कैंडल के movement अन्ना हजारे जे के movement में शुरुआत हुई थी और उस 2013 से लेके आज तक अगर आप लिकर स्कैंड देखिये दिल्ली जल बोर्ड में जो हुआ है बाकि इन्हों ने जो भी किया जहां पे इन्हों ने हाथ डाला तो अभी दिल्ली में तो उनका सफाया हो गया साथ सीट में और जो पंजाब के figures आ रहे हैं वहाँ पे बीजेपी का vote share जो है 9% से 26% पहुँच गया है और आम आजमी party की steep decline है तो मैं आज़े समझता हूँ कि यह जो start-up का experiment है इसको अपने आपको reinvent करना पड़ेगा पंजाब की बात में आपसे करना चाहरे है जहां पर इनको state hospitality मिल रही है महां पर समय भी मिलेगा सोच विचार करने का मैं पंजाब की बात आपसे करना चाहरे थी पंजाब से बहुत उमीदे थी पूरी ताकत आप लोगों ने भी जोकी लेकिन exit pole में वो नतीजों में reflect होता हुआ नजर आ नहीं रही है उतना अच्छा करती हुए नजर आ नहीं रही है सीटों के लिहास से अगर देखें अरद सीटे आगी 13 में से कहा हमारी 2 out of 13 और 6 out of 13 इसमे तो दिन रात का फरक है सबसे बड़ा जटका जो इस बार किसी नेता को लगा है तो वो पशिम बंगाल में ममता बेनर्ट जी को लग रहा है exit pole के लिहास से बीजेपी नमबर वन पार्टी दिखाई दे रही है पशिम बंगा अब देखी कई नेता हैं जो इस exit pole पर भी अलग-अलग तरीके की टिपड़ी कर रहे हैं ते जस्वी यादव को यकीन नहीं हो रहा है जैराम रमेश कह रहे हैं इस पर ध्यान मत दीजे ये तो सरकारी प्रोपोगेंडा है हम तो 295 सीट हासिली करेंगे इधर RGD की तरफ से से भी रियक्त किया जा रहा है कि हम तो सरकार बनाएंगे ही बनाएंगे अजंडा तक तै कर लिए हैं नहीं नवेली सरकार का ने वो तो उनको बिल्कुल आपको खुली छूट देनी चीए उनको अजंडा भी सेट करो और पांच साल में क्या-क्या करना वो भी आज और कल में कर लो क्योंकि परसों तो रियालिटी हकीकत सामने आ जाएगी बहुत शुक्रिया हर्दी पुरीची इंडिया चीवी को सुमय देने के लिए एक्जिट पोल का आकड़ा इस वक्त अदेश की जनता के सामने